दोस्तों, पहले वनडे ड्रॉ करने वाली श्रीलंका ने दूसरे वनडे में टीम इंडिया को बुरी तरीके से हराकर इतिहास लिख दिया तो बड़े बड़े ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी और दिग्गज भी अब टीम इंडिया की खिल्ली उड़ाने में पीछे नहीं रहे। जहाँ खुद रिकी पॉन्टिंग से लेकर पैट कमिंस, यहाँ तक कि ट्रेविस हेड से लेकर डेविड वार्नर जैसे सितारों ने अब भारत के जख्मों पर नमक छिड़कते हुए जो कहा है, उन सब के बयान सुनकर तो आपका भी खून खौल उठेगा। तो आखिर कैसे इन ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ियों ने अब श्रीलंका की तारीफ़ करते हुए टीम इंडिया से निकाला दुश्मनी का बदला, उन सबके बयान तो हम आपको दिखाएँगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि भारत की हार का सबसे बड़ा विलेन कौन था, रोहित कोहली या फिर कोई और? अपनी राय नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, जब दूसरे वनडे में श्रीलंका की क्रिकेट टीम भारत के सामने केवल 240 रन बनाकर घुटने टेक गई थी, तब जहाँ एक तरफ़ सबको लग रहा था कि टीम इंडिया बड़ी आसानी से 30 से 40 ओवर में यह मुकाबला जीतने वाली है, लेकिन श्रीलंका की क्रिकेट टीम अपनी धरती पर अपनी कातिलाना गेंदबाजी से ऐसा चमत्कार दिखा जाए कि कोई सोच भी नहीं सकता था। जहाँ इस सांस रोक देने वाले मुकाबले में टीम इंडिया की हालत यह लक्ष्य हासिल करते करते तो बेहद खराब हो गई थी। जी हाँ दोस्तों, हालाँकि भारतीय कप्तान ने टीम इंडिया को ताबड़तोड़ शुरुआत दिलाई थी। केवल चवालीस गेंद में पाँच चौकों, चार छक्कों से सजी चौसठ रनों की बेमिसाल पारी खेलने वाले रोहित ने दस ओवर में ही टीम इंडिया के छिहत्तर रनों तक पहुँचा दिया था। लेकिन जैसे रोहित आउट हुए, भारतीय पारी ताश के पत्तों की तरह बिखर गई। viratkohli चौदह तो shreyasiyer केवल सात रन बना पाए। यहाँ तक कि shivamdube और klrahul को तो खाता भी खोलने का मौका नहीं मिला। इससे ही आप टीम इंडिया की बर्बादी के मंजर का अंदाज़ा लगा सकते हैं। अक्षर ने चवालीस रन बनाकर अच्छी लड़ाई लड़ी, लेकिन उतना काफ़ी नहीं था। और 240 रन चेस करते हुए पूरी की पूरी टीम इंडिया केवल 208 रनों पर ऑल आउट हो गई। और न केवल यह दूसरा वनडे मैच बुरी तरीके से बत्तीस रन से हारी, बल्कि अब एक शून्य से वनडे सीरीज़ में भी पीछे हो गई है। इससे बुरा हमारे लिए और क्या हो सकता है? क्योंकि थोड़े टाइम पहले हम वर्ल्ड चैंपियन बनकर आए थे, लेकिन आज ऐसी लंका की टीम ने जो टी सीरीज़ तीन शून्य से हारी थी, उसने हमें पहले वनडे में 240 रन चेज नहीं करने दिए। ये भारत के लिए बहुत बड़ा झटका था, लेकिन भारत का डाउनफॉल देखने का इंतज़ार कर रहे दुश्मन देशों के लिए ये तो सुनहरा मौका था। भारतीय टीम का मज़ाक उड़ाने का और इसमें सबसे आगे नज़र आए हैं ऑस्ट्रेलिया के बड़े बड़े सुपरस्टार। जहाँ अब तो ऑस्ट्रेलिया के महान कप्तान रिकी पॉन्टिंग ने बड़ा बयान देते हुए कहा है कि यह बहुत बड़ा सेटबैक है। टीम इंडिया के लिए भारत को चैंपियंस ट्रॉफी के चैंपियन का बड़ा दावेदार माना जा रहा था, लेकिन वो श्रीलंका में 230-240 रन चेज नहीं कर पा रहे वो चैंपियंस ट्रॉफी कैसे जीतेंगे? सच में श्रीलंका ने अनबिलीवेबल चमत्कार किया है। उन्हें इस जीत की बहुत बहुत बधाई हो। और टीम इंडिया सच में मैं आपसे उदास हूँ। हम सबने आपसे बेटर उम्मीद की थी, लेकिन आपने खुद ही अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारी है। तो वहीं दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के कप्तान पैट कमिंस ने तो यहाँ तक कह दिया कि टीम इंडिया ओवररेटेड है। टी वर्ल्ड कप भले ही वो जीत गए हैं, लेकिन वनडे फॉर्मेट में अभी भी टीम इंडिया बेहद कमज़ोर है। श्रीलंका जैसी टीम ने लगातार दो मैच में उन्हें इतनी बुरी तरीके से अस्त व्यस्त कर दिया तो उनका दुनिया भर से कहां मुकाबला होगा। वो केवल बैटिंग पिच पर बैटिंग करना जानते हैं, चाहे जितने भी बड़े नाम हैं इंडियन बैटिंग लाइनअप में, यदि उनके सामने थोड़ी सी भी मुश्किल पिच आती है तो उनका ये हाल होता है। तो आज हुआ है, सच कहूं तो रोहित के बिना मुझे इंडियन बैटिंग लाइनअप सिर्फ एक मजाक लगता है। तो दोस्तों सुना अपने पैट कमिंस के गंभीर शब्दों को, दिल तोड़ देने वाले उन अल्फाजों को, वही नहीं यहां तक कि डेविड वार्नर भी अब रुके नहीं। उन्होंने ये कहा कि मैंने भारतीय टीम से ये उम्मीद नहीं की थी कि वो श्रीलंका से इतनी बुरी तरीके से हार जाएंगे। 240 रन तो आपको 30 या 40 ओवर में चेस कर लेने चाहिए थे, ये आपको लेवल है, लेकिन भारतीय टीम अभी भी दबाव लेना नहीं जानती है। इतने छोटे स्तर पर जब भारतीय बल्लेबाज परफॉर्म नहीं कर रहे हैं तो आगे जाकर उनका क्या ही होगा। खैर हमारे लिए तो अच्छा ही है, लेकिन मैं इंडियन फैंस के लिए निराश हूं। तो वहीं दोस्तों ट्रेविस हेड ने भी अब चौंकाने वाला खुलासा करते हुए कहा है कि भारत के खिलाड़ी केवल अच्छी पिचेस पर खेलना जानते हैं। मैं रोहित सर की दिल से रिस्पेक्ट करता हूं, लेकिन उनके अलावा मुझे नहीं लगता एक भी क्वालिटी बैट्समैन भारत की बैटिंग लाइनअप में है जो रोहित और विराट के जाने के बाद उन्हें संभाल पाएगा। अभी से यह हालत है, रोहित भाई आउट हुए और पूरी की पूरी टीम इंडिया इस तरह बिखर गई जैसे वो टीम इंडिया नहीं बल्कि कोई छोटी मोटी टीम हो। इस तरीके से हम तो हर मैच में टीम इंडिया को पूरी तरीके से हराएंगे, उनका हमसे कोई मुकाबला ही नहीं है। तो दोस्तों देखा आपने कैसे ऑस्ट्रेलिया के बड़े बड़े खिलाड़ियों ने अब टीम इंडिया को और भारतीय फैंस के जख्मों पर नमक छिड़कने का काम किया है। लेकिन अब आपको क्या लगता है कि कौन था भारत की हार का सबसे बड़ा विलेन? अपनी कीमती राय नीचे कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी नई नई खबरों के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।